ना झड़ेंगे ना टूटेंगे, आपके बाल सिर्फ तेजी से बढ़ेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आपकी जितनी भी समस्याएं हैं, बाल झड़ने की, बाल टूटने की, बाल समय से पहले सफ़ेद होने की और बालों की ग्रोथ ना बढ़ने की, तो ये सभी प्रॉब्लमों का सॉल्यूशन मैं आज लेकर आया हूँ। एक ऐसी रेमेडी, एक ऐसा घरेलू नुस्खा जो आपके सभी तरह के बालों का प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर देगा और आपके बालों को दुगनी तिगनी तेजी से बढ़ने में हेल्प करेगा। यानी कि आपके बाल बहुत तेजी से ग्रोथ करने लगेंगे, घने हो जाएंगे और काले हो जाएंगे और साथ ही साथ काफ़ी मोटे भी दिखने लगेंगे। तो शुरू करते हैं इस अचूक रेमेडी को। इस रेमेडी में जो सबसे पहले हम इस्तेमाल करेंगे वो है दोस्तों दही, यानी कि योगर्ट। और दही लगभग हर घर में हर वक्त अवेलेबल रहती है और दही खाने के साथ साथ इसको लगाने के भी बहुत ज़्यादा फायदे हैं। इसके अंदर हम लेंगे दोस्तों दो चम्मच दही का। ये देखिए, इस तरीके से दो चम्मच दही ले लीजिएगा, चाहे बाजार का हो चाहे घर का जमा हो, कोई दिक्कत नहीं है, सभी तरह का दही आपका चल जाएगा। इसके बाद जो हमें दूसरी चीज़ इस नुस्खे में ऐड करनी है वो है दोस्तों शिकाकाई पाउडर। और शिकाकाई पाउडर दोस्तों बालों के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद होता है। शिकाकाई एक ऐसी नेचुरल चीज़ है जो हमारे बालों के लिए ही बनी है। या आप अगर अपने बालों में लगाएंगे तो आपके बाल जो समय से पहले सफ़ेद हो चुके हैं वो जड़ से काले होने लगेंगे। साथ ही साथ आपके बालों की रुकी हुई ग्रोथ बढ़ने लगेगी और बाल उल्टा दुगनी तिगनी तेजी से बढ़ने लगेंगे। दोस्तों शिकाकाई पाउडर आप खुद ही शिकाकाई खरीद कर उसको पीस कर भी तैयार कर सकते हैं, या फिर इसी तरीके से बाजार से, केमिस्ट की शॉप से या फिर पंसारी की दुकान से भी आप शिकाकाई पाउडर खरीद सकते हैं। ये पैक मैंने बीस से तीस रुपए का खरीदा है, बहुत ही सस्ता ये आता है। इस प्रकार से हम इसके अंदर लेंगे दोस्तों आधा चम्मच शिकाकाई पाउडर का। ये देखिए दोस्तों, आधा चम्मच शिकाकाई पाउडर हम इसमें जो है ऐड कर लेंगे। ये देखिए, आधा चम्मच हमने शिकाकाई पाउडर ले लिया है। अब जो तीसरी चीज़ इस नुस्खे में हम ऐड करेंगे वो है दोस्तों कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल। दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन तेल होता है बालों के लिए। ये अगर आप बालों में लगाएंगे ना तो आपके बालों में कभी कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी, क्योंकि ये अपने आपके बालों में जड़ों में जाते ही अपना काम शुरू कर देता है। ये आपके बालों की जड़ों को मजबूत करता है, जिससे कि बाल झड़ना रुक जाते हैं और बालों के में ऐसा पोषण देता है जिससे कि बाल जो सफ़ेद हो रहे हैं वो काले होने लगते हैं और तेज़ी से बढ़ने लगते हैं। तो ये भी आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ने में बहुत हेल्प करेगा। जब ये तीनों चीज़ों मिक्स होकर आपके बालों में लगेगी तो आप सोच ही सकते हैं कि कितना ज़्यादा आपके बालों को फ़ायदा होने वाला है। तो इसके अंदर हम लेंगे दोस्तों एक चम्मच अरंडी का तेल। जो बॉयज़ हैं वो आधा चम्मच लेंगे और जो गर्ल्स हैं, जो वुमेन्स हैं, वो एक चम्मच अरंडी का तेल इसके अंदर लेंगे। बाकी सभी चीज़ें सेम रहेंगी। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, ये मिक्स होकर तैयार हो चुका है। कुछ इस तरीके से आपको जो है मिक्स होने के बाद ये दिखाई देगा। अब आपको लगाना किस तरीके से है आपको मैं बता देता हूँ। आपको ये वीक में दो से तीन बार लगाना है, यानी कि जिस दिन आप अपने बालों को शैम्पू करते हैं उस दिन आपको ये अपने बालों में लगाना है। और लगाने की प्रक्रिया क्या होगी, आपको इसे अपने बालों की जड़ों में सबसे पहले लगाना है, फिर आपके बालों में पाँच मिनट तक हल्की हल्की मसाज करनी है पूरे बालों के अंदर, जड़ों के अंदर, और देन आपको बालों के पूरे बालों में आपको अच्छे से ये लगा लेना है। और लगा लेने के बाद में पंद्रह मिनट के लिए इसको अपने बालों को ढक लेना है किसी पॉलीथीन से या फिर किसी कॉटन के कपड़े से। अपने बालों को पंद्रह मिनट तक ढके रहें और उसके बाद में अपने बालों को आप शैम्पू कर लें। और दोस्तों पहले ही यूज़ में, पहले ही शैम्पू में आप देखेंगे कि आपके बाल कितने ज़्यादा सिल्की स्मूथ हो जाएंगे। और दोस्तों पहले ही यूज़ के बाद आपके बालों का झड़ना कम हो जाएगा। और लगातार कुछ दिनों के इस्तेमाल के बाद, कुछ हफ्तों के इस्तेमाल के बाद आपके बाल हमेशा के लिए झड़ना रुक जाएंगे और जो सफ़ेद बाल हैं वो काले होने लगेंगे। और साथ ही साथ आपकी बालों की ग्रोथ भी बहुत तेज हो जाएगी, आपके बाल भी बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया, वीक में दो से तीन बार ही आपको ये अपने बालों में लगाना है पंद्रह मिनट के लिए, और देन आपको शैम्पू कर लेना है। फ्रेंड्स, इस नुस्खे से रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं नीचे। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और दोस्तों के साथ और फैमिली के साथ इसे व्हाट्सएप और फेसबुक पे शेयर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।